हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मेरे बारे में जानना चाहोगे तो मैं बहुत बढ़िया हूँ। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही साथ आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन जरूर दबाना। तो आज की ये मूवी एक सच्ची घटना पे आधारित है, तो उम्मीद करते हैं आपको ये मूवी बहुत पसंद आएगी। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जिस मूवी के बारे में, उसका नाम है the lover in the attic, जो कि 2018 में रिलीज हुई थी। मूवी की शुरुआत में हम डॉली नाम की एक बहुत ही खूबसूरत लेडी को देखते हैं, जिसकी शादी फ्रेड नाम की एक बहुत बड़े बिजनेसमैन से हुई थी। फ्रेड से शादी करने के बाद डॉली को पैसा और ऐशो आराम के सब कुछ मिल चुका है, क्योंकि शादी से पहले डॉली एक गरीब फैमिली से थी। लेकिन फ्रेड उसे वो रेस्पेक्ट नहीं देता जो डॉली को चाहिए थी। फ्रेड डॉली को जब किसी पार्टी में लेके जाता था तब उसे किसी से भी बात नहीं करने देता था। फ्रेड वैसे डॉली को बहुत प्यार करता था, बट वो डॉली को वो इज्जत नहीं देता था जो एक हस्बैंड को अपनी वाइफ को देनी चाहिए। जब भी फ्रेड शाम को घर आता था तब डॉली उसका अच्छे से ख्याल रखती थी, लेकिन घर के काम करते करते वो बोर हो चुकी थी। डॉली का सपना हॉलीवुड में जाने का था, बट फ्रेड उसे कहीं अकेले जाने का परमिशन नहीं देता था। इसी वजह से उसका हॉलीवुड में जाना पॉसिबल नहीं था और इसलिए उसे घर ही संभालना पड़ता है। वैसे डॉली ने भी दूसरी लड़कियों की तरह एक केयरिंग, रोमांटिक और लविंग हस्बैंड के सपने देखे थे, लेकिन फ्रेड इन सबसे अलग था। फ्रेड बिल्कुल भी रोमांटिक नहीं था। यहाँ डॉली उसके साथ खुश ना होने के बावजूद भी उसे छोड़कर नहीं जा सकती थी, क्योंकि डॉली को उसका पैसे और ऐशो आराम की आदत हो चुकी थी। एक दिन जब डॉली फ्रेड के फैक्ट्री में जाती है तब उसे वहाँ पर ओटो नाम का एक वर्कर दिखाई देता है। ओटो डॉली से उम्र में करीब पंद्रह साल छोटा था और ओटो वहीं पर उसी फैक्ट्री में मशीन रिपेयर का काम करता था। वहीं पर डॉली को लड़कियां बताती है कि ओटो कहानियां भी लिखता है क्योंकि वो एक राइटर बनना चाहता है। एक दिन डॉली अपने घर के मशीन को जानबूझकर खराब कर देती है, क्योंकि डॉली अच्छे से जानती थी जैसे मशीन खराब होगा ओटो उसे रिपेयर करने यहाँ जरूर आएगा। अब डॉली के कहने पर फ्रेड ओटो को वो मशीन रिपेयर करने के लिए भेजता है। इसके बाद डॉली उसको अपनी मशीन दिखाती है, बट ओटो उसे चेक करने के बाद कहता है कि ये मशीन तो एकदम न्यू है और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तब डॉली कहती है कि मशीन को भूल जाओ, मैं जैसा जैसा बोलूँ तुम वैसा वैसा करो। फिर डॉली कहती है पहले तुम मेरी चप्पल उतारो। ये सुनकर ओटो थोड़ा शर्माने लगता है। तब डॉली उसे कहता है कि तुमने कभी ये सब नहीं किया है क्या? तब ओटो कहता है कि नहीं। लेकिन यहाँ इन दोनों के बीच कुछ नहीं होता और डॉली ओटो को नेक्स्ट टाइम का बोल के जाने को कहती है। अगले दिन ओटो फिर से डॉली के घर पहुंच जाता है। पहले डॉली उसे घर का काम करवाती है, फिर दोनों इंटीमेट होते हैं। फिर कुछ दिनों तक ओटो मशीन के बहाने ऐसे डॉली से मिलता रहता है एंड दोनों हर रोज इंटीमेट होते हैं। यहाँ ओटो को पता था कि वो अपने से पंद्रह साल बड़ी औरत के प्यार में था, लेकिन यहाँ ओटो को भी डॉली की आदत लग चुकी थी। ओटो डॉली के साथ काफी खुश था और वो डॉली के साथ ही रहना चाहता था और डॉली भी ओटो के साथ काफी खुश थी। पर भले फ्रेड उसे खुश न कर पाए, लेकिन अब तक जो भी ऐशो आराम की लाइफ उसे फ्रेड से मिला है वैसी लाइफ उसने इससे पहले कभी नहीं देखी थी, इसलिए वो फ्रेड को छोड़ना भी नहीं चाहती थी। सो ये दोनों कुछ दिनों तक ऐसे मिलते रहे एंड मजे करते रहे, लेकिन इस तरह ऐसे मिलने से आसपास के लोगों को इन दोनों पर शक होने लगता है। तो डॉली उन सबसे बचने के लिए बताती है कि वो मेरा सौतेला भाई है, पर फ्रेड उसे बिल्कुल भी नहीं पसंद करता, इसलिए वो चोरी छुपे मुझसे मिलने के लिए आता है। पर डॉली जानती थी कि ये सबसे बचने के लिए इतनी सी बात काफी नहीं है, इसलिए वो ओटो को अपने पास रखने के लिए उसे एटिक में एक जगह बना देती है और ओटो को वहीं पर रहने के लिए बोलती है। साथ ही साथ वो ओटो को कुछ सारे रूल्स भी बताती है, जहाँ पर ना ही वो इस घर से कभी बाहर निकल सकता है और ना ही वो रात को कुछ आवाज कर सकता है। अब ओटो को ना चाहते हुए भी डॉली के रूल्स मानने पड़ते हैं, क्योंकि अब उसे डॉली की आदत लग चुकी थी। साथ ही साथ वो एक अनाथ लड़का था। फिर ऐसे ही ये दोनों साथ में रहने लगते हैं और दोनों को साथ रहते रहते नौ साल बीत जाते हैं। इस लंबे वक्त में ओटो कई बार फ्रस्ट्रेट भी हुआ था और वहाँ से जाने का भी सोचा है, लेकिन डॉली उसे समझाती थी और उसे मना लेती थी। यहाँ रहने से ओटो को ये बात अच्छी तरह से पता चल चुका था कि फ्रेड डॉली से किस तरह से बर्ताव करता है, इसलिए ओटो वहाँ पर रह जाता है और खाली टाइम में कहानियाँ लिख के दिन गुजार लेता था। इधर डॉली भी जानती थी कि ओटो काफी टाइम से घर के बाहर नहीं गया है, इसी चलते वो काफी फ्रस्ट्रेट हो रहा है, इसलिए ओटो को लेकर डॉली एक सीक्रेट बार में जाती है। बहुत टाइम के बाद ओटो घर के बाहर गया था तो बहुत सारे लोगों को एक साथ देख के ओटो बहुत घबरा जाता है वहाँ पर, और उसे अकेला रहने की आदत लग चुकी थी एंड वो पागलों जैसे होने लगा था। पर ओटो के पास कोई रास्ता भी नहीं था डॉली के पास रहने के अलावा। फिर हम डॉली को देखते हैं, जहाँ डॉली भी फ्रेड से छुटकारा पाने के लिए कुछ प्लानिंग करने लगती है। पहले वो काफी महंगी इंश्योरेंस करवाती है ताकि फ्रेड के जाने के बाद भी उसे ऐसी लाइफस्टाइल जीने में कोई परेशानी ना हो। इसके बाद वो फ्रेड के गन को ओटो के पास छुपा देती है, ये कह के कि कभी भी जरूरत पड़े तो वो इस गन का यूज कर सके। लेकिन ओटो को डॉली के दिमाग में क्या प्लान है ये सब नहीं पता था। एक दिन जब फ्रेड डॉली को लेके एक पार्टी में जाता है तो वहाँ पर डॉली को वही फ्रेड का इंश्योरेंस कंपनी वाला आदमी मिलता है जिसका नाम होता है रॉय। जब फ्रेड डॉली के साथ डांस नहीं करता तब डॉली उस रॉय के साथ डांस करने लगती है और वो उस रॉय के साथ फ्लर्ट भी करने लगती है। ये सब देखने के बाद फ्रेड को काफी गुस्सा आ जाता है, उसे ये सब बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है तो वो घर पे आकर डॉली के ऊपर काफी चिल्लाने लगता है। तब डॉली भी ओटो को सुनाने के लिए जोर जोर से बात करने लगती है। यहाँ पर डॉली ऐसे रिएक्ट करती है जैसे फ्रेड उसे मार ही डालेगा, क्योंकि डॉली को पता था कि ओटो उसकी आवाज सुनकर उसे बचाने के लिए जरूर आएगा और ठीक ऐसा ही होता है। ओटो डॉली की आवाज सुनकर उस गन को लेकर नीचे आ जाता है। डॉली की प्लानिंग भी बिल्कुल सही जा रहा है। यहाँ पर डॉली फ्रेड को ओटो के हाथ मरवा देती है एंड गन की आवाज बाहर तक जाती है। इस घटना को रॉबरी दिखाने के लिए ओटो वहाँ से कुछ सारे पैसे और कीमती सामान लेके भाग जाता है एंड जाने से पहले डॉली को भी एक रूम में बंद कर देता है ताकि किसी को डॉली पर शक ना हो। जब पुलिस आके यहाँ पर जांच करने लगता है तब फ्रेड के पॉकेट में उसे उसका वॉलेट मिलता है। तो उस पुलिस वाले को डॉली पर शक होने लगता है कि यहाँ पर कुछ तो गलत जरूर है, क्योंकि फ्रेड के वॉलेट में काफी सारा पैसा था एंड जिसने भी चोरी की है उसने वॉलेट नहीं चुराया था। लेकिन डॉली के खिलाफ कुछ सबूत न मिलने के वजह से वो डॉली को अरेस्ट नहीं कर पाता। अगले दिन डॉली उस इंश्योरेंस वाले रॉय को अपने घर पे बुलाती है। इसके बाद डॉली उसके साथ प्यार का नाटक करने लगती है एंड उसके साथ इंटीमेट भी होती है और ये सब करके डॉली इंश्योरेंस के सारे पैसे को अपने नाम करवा लेती है। वहीं पर ओटो भी कुछ दिनों बाद डॉली के पास लौट आता है और वो दोनों हॉलीवुड चले जाते हैं। और डॉली अभी भी ओटो को छुपा के रखती है और हॉलीवुड में डॉली बहुत ही बड़े लॉयर को फंसा लेती है। ओटो को ये सब देख काफी गुस्सा आता है क्योंकि डॉली उसे सिर्फ यूज कर रही थी। जब इंटीमेट होना होता है तो वो ओटो के पास आ जाती है और जब भी पैसे की जरूरत होती है तो वो किसी और के पास चली जाती है। अगले दिन वो लॉयर डॉली को बहुत ही महंगा एक डायमंड रिंग दिखा के शादी के लिए प्रपोज करता है और डॉली भी यहाँ पर डायमंड रिंग को देख के शादी के लिए मान जाती है। इसके बाद वो लॉयर डॉली के घर आके प्यार भरी बातें भी करता है, दोनों इंटीमेट भी होते हैं और ये सब कुछ ओटो सुन रहा होता है और उसे इस बार कंट्रोल नहीं होता। वो सीधा नीचे आ जाता है, लॉयर के पास आके बोलता है ये हम सब मर्दों का फायदा उठा रही है, जब जरूरत पूरी हो जाएगी तब छोड़ के किसी और के पास चली जाएगी। उस लॉयर हेरमन को ओटो की बातों पर यकीन हो जाता है और वो डॉली को छोड़ के वहाँ से चला जाता है और जाते वक्त वो अपना डायमंड रिंग भी वापस ले जाता है। अब ओटो को इस तरह से रहना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था, तो इसलिए वो पुलिस को कॉल करता है और अपनी सारी सच्चाई बता देता है और पुलिस इन दोनों को अरेस्ट कर लेते हैं। ये बात मीडिया तक फैल जाती है तो ओटो को काफी ज्यादा सिंपैथी मिलती है पब्लिक से, साथ ही साथ लोग उसे सपोर्ट भी करने लगे हैं। इसके बाद उसे एक अच्छा सा लॉयर भी मिलता है और इधर हरमन अभी भी डॉली का साथ देता है और डॉली का केस लड़ने के लिए रेडी हो जाता है। फिर हम देखते हैं कि ओटो को सजा हो जाता है क्योंकि उसके पास कुछ भी सबूत नहीं था और गन में फिंगरप्रिंट भी उसी के थे। इधर डॉली अपने आप को बचा लेती है क्योंकि पुलिस को उसके खिलाफ कुछ भी सबूत नहीं मिले थे। एंड पे हम देखते हैं कि ओटो को पब्लिक से सपोर्ट मिली जाती है, जिसके कुछ दिनों बाद ओटो को भी छोड़ दिया जाता है। जेल से छूटने के बाद ओटो वापस से अपनी कंट्री में आ जाता है। वो डॉली से अब ब्रेकअप कर चुका था और एक नई शुरुआत करता है। इधर हम देखते हैं कि डॉली भी अपने आखिरी लवर से 1961 में शादी कर लेती है और शादी के कुछ दिनों बाद उसकी डेथ हो जाती है। यहीं पर ये मूवी खत्म हो जाती है। सो गाइज, ये जो मूवी थी ये एक ट्रू स्टोरी पर बेस्ड है एंड इस स्टोरी को काफी ज्यादा हाइप मिला था उस टाइम पे। आशा करते हैं आपको ये मूवी अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना और आप अगर हमारे चैनल में न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जरूर करना, जिससे कि आपको आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। साथ में कमेंट सेक्शन में अपने सजेशन भी जरूर बताना। आज के लिए यहीं तक गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, take care, have a great day and love you.